हाई आज हम बना रहे हैं ऑथेंटिक चिकन कोर्मा जिसके लिए हमने लिया है सर्सो का तेल और देशी घी सबसे पहले हमने उस तेल में प्यास तल के रख ली हैं फिर ग्यास ओफ करके हमने तेल में चिकन डाला है खड़े मसाले डाले हैं जायफल बड़ी एलाइची छोटी एलाइची दाल चीनी तेज पत्ता काली मिर्च लॉंग और जीरा जूलियन अद्रक लाल मिर्च पाउडर कश्मीरी मिर्च पाउडर और पिली मिर्च थोड़ी सी हल्दी नमक थोड़ा काली मिर्च पाउडर और सौठ सूखी अद्रक का प प्यास और दही का टो और को दोनेंट के लिए हैं हरि मिर्च और और हरादनिया हमने मसाले और चिकन को अच्छे से मिला लिया अब हम गयास और कराँगे और 2 गासर आप अम को हमारा चिकन भून गया है अब उसे लॅ फ्लेम एक हरी मिर्च हम इसको पेस्ट मनाएंगे इसका इसमें थोड़ा सा धन्याई भी डाला है इन सबको क्राइंड कर लेंगे प्यास दही और हरि मिर्ज का पेस्क अब हम इसको मिक्स करेंगे आब ये अब हम देद़ केटन हमारा पक गया अच्छे से अब हम इस पर डालेंगे हरि मिर्ज और हरा धनिया बहुत ही अच्छा बनाए है आप इस रेसिपी को घर पर ट्राइ करके देखें आपको जरूर पसंद आएगी और अगर मेरे वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बाइए